शारदीय नवरात्रों पर शिव मंदिर तालाब पर श्रीमद् भागवत सप्ताह ज्ञान यज्ञ का होगा आयोजन। कुनिहार से हरजिंदर ठाकुर की रिपोर्ट। शिव मंदिर तालाब पर शारदीय नवरात्रों के शुभारंभ के साथ द्वितीय नवरात्रे से प्रारंभ होगा ज्ञान रूपी श्रीमभागवत कथा का आयोजन। शिव मंदिर परिसर कुनिहार में सात दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर किया जा रहा है। भागवत कथा राधे श्याम परिवार के सौजन्य से आयोजित करवाई जा रही है, जिसमें प्रसिद्ध कथा वाचक एवं बांके बिहारी विश्व मंगलम सेवाधाम के प्रमुख संस्थापक हरिजी महाराज अपनी मधुर वाणी से श्रोताओं में ज्ञान यज्ञ की गंगा प्रवाहित करेंगे। जानकारी राधे श्याम परिवार संस्था के प्रधान कृष्ण पनवार तथा महासचिव इंदिरा शांडिल ने प्रेस को जारी बयान में दी है। उन्होंने बताया जी 4 अक्टूबर को 3 बजे शिव मंदिर के मुख्य द्वार पर समस्त राधे श्याम परिवार व संस्था से जुड़ी महिलाएं कथा व्यास हरिजी महाराज व पुराण ग्रंथ का स्वागत करेगी तथा कलश यात्रा निकाली जाएगी। इसके पश्चात हरिजी महाराज द्वारा पंडाल में विधिवत रूप से कलश की स्थापना की जाएगी। पूजा अर्चना के उपरांत श्रीमद्भागवत कथा का शुभारंभ होगा। मूल पाठ का समय प्रातः पाँच बजे से होगा तथा कथा प्रवचन का समय प्रतिदिन एक बजे से साय चार बजे तक रहेगा व रोजाना कथा पंडाल में साय सात से नौ बजे तक आरती व भजन कीर्तन होगा। श्यामनंद शांडिल ने बताया कि 10 अक्टूबर 2024 को प्रातः 11 बजे पूर्णाहुति के साथ श्रीमद्भागवत कथा विश्राम की ओर अग्रसर होगी। उन्होंने बताया कि 10 अक्टूबर को कथा प्रवचन का समय 12 बजे से दोपहर 2 बजे तक होगा। इसके पश्चात क्षेत्रवासियों में भंडारे का भोग वितरित किया जाएगा। राधे श्याम संस्था की प्रधान कृष्णा पनवर, सलाहकार नीलम कौंडल, हेमलता कश्यप, मीडिया प्रभारी एवं कोषाध्यक्ष अंजना कश्यप, महासचिव इंदिरा शांडिल, सहसचिव गोदावरी देवी ने इस नवरात्रि पर्व पर धार्मिक स्थल शिव मंदिर परिसर तालाब में श्रीमद् भागवत कथा आयोजित करने का बीड़ा उठाया है। इस संस्था के साथ क्षेत्र की बहुत सी महिलाएं जुड़ी है, जिनके प्रयासों से इस कथा का सफलतापूर्वक आयोजन करवाया जाएगा। संस्था के उक्त सभी पदाधिकारियों ने समस्त क्षेत्रवासियों से आह्वान किया है कि वे सभी श्रीमद् भागवत कथा में बढ़ चढ़कर भाग ले और अपने जीवन को सफल बनाएं। विश्व मंगलम सेवाधाम के मीडिया प्रभारी डीडी कश्यप ने बताया कि कथा के सफल आयोजन के लिए तैयारियां पूर्ण कर ली गई है। उन्होंने क्षेत्र के सभी प्रबुद्धजनों से आग्रह किया है कि वे सभी श्रीमद् भागवत कथा में बढ़ चढ़कर अपनी उपस्थिति सुनिश्चित करें।
आप देख रहे हैं नेशन न्यूज। देश और दुनिया की हर खबर के लिए जुड़े रहें नेशन न्यूज से। पल पल की खबर आप तक पहुंचे, नेशन न्यूज को सब्सक्राइब करना न भूलें। नेशन न्यूज में आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक लोगों में शेयर करें ताकि आप आने वाली हर खबर तक पहुंच सकें।